सब्सक्राइब किजिए टेक्सेशन गुरुजी चैनल को और घंटी बजाईए लेटेश्ट टेक्स अपडेट सब से पहले देखने के लिए दोस्तों आज का ये वीडियो हमारा अगेन आउटपुट टेक्स की डेफिनिशन के बारे में है लेकिन ये डेफिनिशन C GST Act की नहीं है, I GST Act की नहीं है और S GST Act की भी नहीं है ये डेफिनिशन है section 2 clause 7 में बताएगी definition वो भी UT GST Act 2017 के दोस्तों आप सोच रहाँगे मैं वीडियो बाई वीडियो के वाल आउटपुट टेक्स की definition के बारे में ही क्यों वीडियो बना रहा हूँ तो दोस्तों यहां पर मैं आपके लिए पूरी की पूरी GST की वीडियो लाइवरेरी क्रियेट कर रहा हूँ तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले इन वीडियो को अपने friends and family के साथ दोस्तों के साथ जादा से जादा से जादा से शेयर करें जिससे की इस GST की वीडियो लाइबरेरी के बारे में जादा से जादा लोगों को पता चले और दोस्तों इन वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों इस definition को हम लोग cover करेंगे mostly compare करते हुए IGST Act में दी हुई definition के साथ जिसको की हमने last वीडियो में ही discuss किया था तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं दोनों Act में दी हुई definition तो पहले UTGST Act वाली definition को पढ़ लेते हैं देन समझ लेते हैं तो दोस्तों यहां लिखा है section 2 clause 7 of UTGST Act output tax in relation to a taxable person means the union territory tax chargeable under this Act on taxable supply of goods or taxable supply of services or taxable supply of goods or services both made by him or by his agent but excludes tax payable by him on reverse charge basis तो दोस्तों यहां simply लिखा है इस Act में output tax का मतलब union territory tax जो की charge किया जाना चाहिए supplier या agent दोरा taxable supply of goods या taxable supply of services पे बट वो supplier taxable person होना चाहिए और जो भी amount वो taxable person reverse charge में GST portal पे payment करेगा वो उस taxable person का output tax नहीं होगा तो कि reverse charge में P किया गया amount तो input tax होता है as per the definition of input tax provided under section 2 clause 62 of CGST Act और दोस्तों यह जो output tax होगा यह taxable person के reference में ही होगा यानि already registered है वो या label to be registered है दोनों को ही हम लोग यहां पे taxable person कहेंगे as per the definition of taxable person और taxable person के relation में ही output tax हो सकता है जब हम लोगों ने input tax किया था तो वहाँ पे था input tax cable और cable registered person के ही case में हो सकता है तो दोस्तों इस हिसाब से output tax यानि की government को पैसा लेने के बारे में तो government ने ज़्यादा लोगों कवर कर लिया registered को भी और unregistered को भी लेकिन input tax देने की case में cable और cable registered person को कवर किया unregistered को input tax का credit नहीं दिया जा रहा है इसके पारे में दोस्तों हमने output tax in cgst और output tax in igst दोनों में ही बहुत ज़्यादा detail में विस्तार में बात किया है link आपको description box में मिल जाएंगे आप महाँ जाके उन videos को भी watch कर सकते हैं और detail में जान सकते हैं और अगला ध्यान देने वाल उपर है chargeable यानि जो सही tax इस act में charge किया जाना चाहिए उसे ही output tax बोलेंगे जैसे किसी supply जो कि within the union territory हो रही हो दोस्तों अब जब हम लोग यहाँ पर union territory act के हिसाब से output tax बढ़ रहे हैं तो यहाँ पर जो supplies within the union territory हो रही होंगे जिसके उपर UTGST Act चार्ज किया जाता है उन्हें को output tax बनाया जा सकता है इस परदर this definition और जैसे कि मैं आपके साथ example ले रहा था जैसे किसी supply जो कि within union territory हो रही हो तभी तो union territory यानि कि UGST tax चार्ज होगा क्योंकि interstate supply पर तो IGST लगता है और वो section 2 clause 18 of IGST Act से कबर हो जाता है तो हम लोग example लेके बात कर रहे थे चार्जियेबल वर्ड जैसे किसी supply जो कि within union territory हो रही हो और वो supply 18% वाले UTGST rate में आती है बट supplier में उस supply के 28% का UTGST प्लस CGST tax चार्ज कर लिया as output tax liability तो इस case में दोस्तों लेकिन चार्ज 18% करना चाहिए था तो as per the definition की जो चार्जियेबल वर्ड है इसके साथ सो उस taxable person की जिसने 28% tax charge कर लिया है उसके जो output tax liability होगी वो केवल और केवल 18% की बनेगी वो 28% की tax liability जो उसने create की जो उसने recover की 28% उसकी tax liability आउटपुट tax नहीं बनेगा as per the definition उसका जो output tax बनेगा वो होगा केवल और केवल 18% का ही तो दोस्तों ये थी definition जिसको की हम लोगों ने ज्यादा detail में बात नहीं किया आउटपुट tax की जो की UTGST Act में दी वी है क्योंकि मैंने आपके साथ अल्रेड़ी आउटपुट tax under the CGST Act और IGST Act को काफी detail में बात किया था है इसलिए मैंने यहां पर थोड़ा सा गटल किया points को जिसको आप अल्रेड़ी जान चुके हैं और अगर अभी तक आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो उन में से आप किसी भी वीडियो को देख सकते हैं आपको वो सारी बातें पता चल जाएंगी तो दोस्तों आज के इस वीडियो में यहां तक यहीं तक उससे पहले अगर आपने वीडियो में हमें कॉमेंट अपके हमारे वीडियो के बारे में नहीं बताया है